कॉंग्रेस को सिरब जूट बोलना आता है और आज भी कॉंग्रेस यही कर रही है साथियों कॉंग्रेस ने वीरों की इस धर्ती और यहां के वीरों के साथ भी हमेशा धोखा किया है एक कॉंग्रेस ही है जो चार दसक तक वन रैंक वन पेंशन के नान पर हमारे पुर्वस सैनिकों से विश्वास गाद करती रही कागजों पर सिर्फ पांसो करोड रुपिय रखकर कॉंग्रेस कहती थी कि वो वन रैंक वन पेंशन लागू करेगी जबकि इसके लिए हजारों करोड रुपियों की जरुवत थी बाजपा सरकार ने न सिर्फ वन रैंक वन पेंशन को लागू किया बल्कि पुर्वसाइनिकों को एरियर पी दिया वन रैंक वन पेंशन लागू हने के बाद अथारा हजार करोड रुपियों से ज़ादा की रासी एरियर के तौर पर पुर्वसाइनिकों को मिली है इसका अलाप राजस्तान के भी करीब करीब दो लाग पुर्वसाइनिकों को मिला है वन रैंक वन पेंशन लागू होने की वैज़़े से देश के पुर्वसाइनिकों की जेब में अब तक करीब करीब 65,000 करोड रुपिया गया है 65,000 करोड रुपिया दोस्तो आप कल्पना कर सकते हैं कहां कॉंग्रेस के 500 करोड रुपिये और कहां बीजेपी सरकार के 65,000 करोड रुपिये अगर बीजेपी सरकार ना होती तो पुर्व फोजियों को आज भी वन रैंक वन पैंसन का इंतजार ही करना पड़ता